आज मैं आप लोगों के साथ शेर कर रहे हूं बहुत शानदार गुलाब रसगुला बनाने की रेसिपी गुलाब रसगुला बनाने के लिए मैंने 500 ग्राम छेना लिया है ये छेना मैंने घर पर देयार किया है आईए सबसे पहले तो हम घर पर आसानी से छेना बनाने का एक quick recap देखते हैं ये recipe मैंने आप लोगों के साथ पहले भी share की है और इसका link मैं description box में आपके साथ share कर रही हूँ आप वहाँ से इसको देख सकते हैं वैसे मैं इसका link आई बटन में उपर डाल रही हूँ आप यहाँ से भी इसको चेक कर सकते हैं इस तरह से घर पर हम step by step अच्छी तरह से छेना बना सकते हैं बहुत हलका step है बहुत आसानी से आप इसको बना सकते हैं मैंने इसमें आपको अच्छी तरह से बताया हुआ है कि किस तरह से हम घर पर छेना त्यार कर सकते हैं जितनी भी बेंगॉली मिठाई होती हैं उस सभी का main ingredient जो हता है वो हता है छेना और जब एक बार हमें एक perfect texture का छेना त्यार हो जाएगा यानि जब हम उसको अच्छी तरह से घर पर त्यार कर लेंगे तो हमारे लिए बहुत easy हो जाता है कोई भी बेंगॉली मिठाई आसानी से बनाने का इस छेने से आप रसमलाई, रसगुला, छेना खेल, चम चम कोई भी बेंगॉली मिठाई आराम से बना सकते हैं मैंने इनी सभी स्टैप्स को फोलो करके और इस तरह से देखिए ये छेना यहाँ घर पर त्यार किया है ये 500 ग्राम चेना तोल में है और वैसे ये एक लिटर दूट से मैंने त्यार किया है अब हम चलिए इस छेने से गुलाब रसगुला बनाना शुरू करेंगे चेने को एक परफेक्ट टेक्स्च्चूर देने के लिए और वो अच्छी तरह बाइंड हो जाए एक छोटा चमच में मैंदा यूज कर रहे हूं चेने को हम अच्छी तरह क्रंबल कर लेंगे और क्योंकि हम गुलाब रसगुला बना रहे हैं तो इसके लिए हमें चेने को पिंक कलर देने की आफशक्ता है यहां मैं कुछ बुंदे पिंक कलर की यूज कर रहे हूं यह जरूरी है तभी चेना हमारा गुलाबी रंका हो जाएगा अब हम एक बार पिंक कलर और मैदे को छेने के साथ अच्छी तरह से हाथों से मिक्स कर लेंगे मैंने बहुत हलका सा पिंक कलर यूज किया है यह आप अपने इच्छा से देख सकते हैं तो ज़्यादा अगर गुलाबी रंक चाहिए तो आप ज़्यादा यूज कर ले और वैसे तो बहुत हलका वह यानि कुछ बूंदे ही गुलाबी रंकी हम इसमें डालेंगे तो इसको परफेक्ट कलर मिल जाएगा अब हम यहां इसको अच्छी तरह से मिक्स करके और देखिए अब यह मेन जो प्रोसेस है छेने को चिकना करने का वो हम हतेली के नीचे वाले हिस्से से इसको रगड़ेंगे और इसको एक परफेक्ट एक्सर इसका बनाएंगे यानि कि इसको हमें चिकना करना है बहुत अच देखिए मैंने इसको बढ़िया तरह से त्यार कर लिया है इसको एक थोड़ा सा लंबाई में मैंने शेप दे दिया है इसको इक्वले डिवाइड कर लेंगे और अब इससे हम रजगुला बनाने के लिए लगभग इक्वल साइज की बॉल बनाकर त्यार करेंगे इससे मैं आठ रजगुले बनाकर त्यार कर रही हूँ यानि नॉर्मल साइज के हैं ये और इतनी छेने से हम आठ रजगुले बनाएंगे इसको मैंने आठ भागों में डिवाइड कर लिया है और अब हम इसको गोल करना शुरू करेंगे प्रोसेस आप देख सकते हैं एक बॉल उठाएंगे उसको हलका सा गोल करेंगे हतेलियों की बीच में लाएंगे और बहुत दीरे दीरे उसको हम प्रेस करेंगे ऐसा करने से क्या होगा इसके अंदर स्बंच अच्छी तरह से बनेगा जब ये पकेगा इस तरह देखिए बाद में हम उगलियों से उसको शेप देंगे और एक बिल्कुल बिना क्रैक की बॉल बना कर तयार करेंगे आप अच्छी तरह देख सकते हैं इस तरह से हम एक बिल्कुल बिना क्रैक की बॉल बना कर तयार करेंगे दूसरा भी मैं आपको दिखा रही हूँ हतेलियों के बीच में लाएंगे उसको हलका हलका सा हम दबाएंगे और दुबारा से उसको हम गोल शेप देदेंगे उमलियों से उसको हम परफेक्ट एक्टम राउंड करेंगे और इस तरह से हम सभी रसगुलों को बना कर तयार करेंगे यह आप दिखान रखें कि इसमें कोई भी क्रेक नहीं पढ़ने होना चाहिए अगर आपको लगे कि क्रेक बढ़ रहा है तो यानि छेना अच्छी तरह से मसला हुआ नहीं है उसको आप फिर दुबारा से एक बार अच्छी तरह से मसल लें और बिना क्रेक की सभी बॉल बना कर तयार कर लें यह आप देखिए इस तरह मैंने सभी रसगुले बना लिये हैं और अब इसको पकाने के लिए हम चाशनी बनाने के तयारी करते हैं चाशनी बनाने के लिए मैंने एक कप चीनी ली है और उसी कप से नापते हुए पांच कप मैं इसमें पानी आयर कर देंगे यानि एक कप चीनी में हम पांच कप पानी डाल देंगे और इसको रोज का फ्लेवर देने के लिए हम रोज एसेंस थोड़ा सा इसके अंदर कुछ गूंदे डाल देंगे चीनी को उबलने देंगे ज़्यादा हमें इसमें कोई तारवाली चाशनी नहीं बनानी है बस चीनी को हमें जस्ट उबलना यानि जब चीनी अच्छी तरह गुल जाए उसके बाद हम इसमें रजगुले डालनी शुरू करेंगे हाँ ये बात आप ध्यान रखें हाई फ्लेम पर हम पानी को उबाल लेंगे और उबलते हुए पानी में हम दीरे दीरे यानि एक एक करके रजगुले को डिप करेंगे ऐसा इसलिए करना जरूरी है क्योंकि चाश्णी जो उबल रही है अगर हम सभी रजगुले एक साथ डाल देंगे तो वो एकदम से ठंडी हो जाएगी और यहां हमें चाश्णी का जो टेम्टेचर है वो मेंटेन रखना है इसलिए हम वन बाइवान यानि एक एक करके करा रही हूं रजगुले जस्ट एकदम डबल साइज के हो गए है इसको हम बहुत हलका हलका क्योंकि यह बहुत सॉफ्ट है एक बार पलट देंगे और दुबारा से ठकन लगा कर इसको हम 10 मिनट के लिए फिर मेडियम आज पर उबलने देंगे पानी इसमें बिल्कुल ठीक पर ठंडा होने के बाद इसको हम व्रिज में रखेंगे क्योंकि जो बंगाली मिठाई है उसका तो ठंडा ही आनंद आता है ठंडा खाने का और लास्ट में इसको सर्व करने से पहले देखिए ठंडे ठंडे गुलाब रसकुलो के ऊपर कुछ गुलाब की पंखुडिया हम से डाल देंगे और यह आप देखिए स्पॉंजी इतने बने हैं इसको मैं दबा कर फिर दुबारा से रख रही हूं यह दुबारा अपनी शेप ले रहे हैं और अंदर से इसका स्पंज मैं चेक कराती हूं एक काटकर यह आप देखिए अंदर से बिल्कुल परफेक्ट अच्छी रेसिपी है इस रेसिपी को आप जरूर ट्राइब करें अच्छी लगे तो लाइक भी दें और शेयर भी करें और यह लीजिए आपके लिए गुलाबस गुला तेयारें आपको मेरी बनाई हुई रेसिपी पसंद आ रही हैं तो मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें बैल आइकन दबाना मत भूलें आप मेरे साथ इंस्टागराउन, फेस्बुक, ट्विटर और पिंट्रेस्ट पर भी जुड़ सकते हैं प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ज्यादा से ज्यादा लाइक दीजिए और आपकी जो भी क्वैरीज हैं मुझे आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं थैंक यू